Bigg Boss के घर में हो रहा था फ्लावर वाला Task, क्योंकि इसके जरिए ही वीटो पावर मिलनी थी। तो Task के दौरान ही हुई जमकर हाथापाई। तो क्या थी वजह, क्यों हुई इतनी हाथापाई कि live feed तक बंद करना पड़ा? क्या हुआ है भाई, पूरी अपडेट देंगे आपको अपने इस वीडियो में, तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। live feed बंद रहा कुछ देर और जब पता चला कि इसकी वजह क्या है भाई, सुनकर सभी हैरान हो गए। घर में चल रहा था फूलों वाला Task, आप सभी ने देखा होगा, और फूलों वाले Task के जरिए वीटो पावर भी मिलनी थी। यहाँ पर संचालक बनाए गए थे दीपक चौरसिया, और दीपक चौरसिया ने जो बेईमानी की है ना भाई इस Task में, इसकी सजा तो उन्हें जरूर भुगतनी ही पड़ेगी, क्योंकि ऑडियंस तो सब देख रही है ना यार, Bigg Boss बायस्ड हैं, यहाँ पर अपना असली रंग दिखा रहे हैं। वहीं अगर हम देखें दीपक चौरसिया भी इतने ज्यादा बायस्ड है, मतलब कि यार क्या समझ रखा है ऑडियंस को, पागल वागल समझ रखा है क्या? आपका इतना सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, उसके बाद कोई पावर ऑडियंस को नहीं है, और उसके बाद भी बायस्ड चीजें करे जा रहे हैं, तो ऐसा कैसे ऑडियंस बर्दाश्त कर रही थी भाई? यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन फूलों वाले Task में हुई जमकर हाथापाई। इस Task में बायस्ड जब संचालक इतना होगा तो हाथापाई तो होगी ही सही। और Sai Ketan Rao यार, वो दिखने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी। और अभी तो उन पर ना जाने कौन सा भूत सवार हो गया है कि वो सबसे लड़ते फिर रहे हैं। और यहाँ पर Task में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला है। Sai Ketan Rao की जमकर लड़ाई हुई है Vishal पांडे के साथ। भाई वो किसी को भी बख्शने को तैयार ही नहीं है, और Vishal पांडे के साथ इतनी ज्यादा लड़ाई हो गई कि बात हाथापाई तक पहुंच गई, और हाथापाई की वजह से ही live feed को कुछ देर के लिए बंद करना पड़ा। भाई किसी को इतना भी पोक मत करो कि वो सामने से वही जवाब दे जो आप सवाल पूछो। भाई गाली के बदले गाली और हाथ के बदले हाथ तो मिलेगा ही, तमाचे के बदले तमाचे, घूसे के बदले घूसा, भाई यही होता आया है आज तक हमेशा। और Bigg Boss में भी वही हो रहा है। कब तक बायस्ड खेलोगे? कभी तो जनता के हाथ में पावर आएगी, तब इन सबको भुगतना पड़ेगा। और ये Task हो रहा था वीटो पावर के लिए, और वीटो पावर आ चुकी है Bigg Boss के फेवरेट रणवीर शौरी के पास। अब रणवीर शौरी किसी एक को नॉमिनेशन में डाल सकते हैं, तो भाई इतनी बड़ी पावर उन्हें दी जा चुकी है। तो यहाँ पर जो झगड़ा हुआ इसके बारे में आपका क्या है कहना, किसकी तरफ है आप, किसे सपोर्ट कर रहे हैं, कमेंट में आकर हमें जरूर बताइए। हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए हर live feed की अपडेट जल्द से जल्द पाने के लिए। Thank you guys.